हलो फ्रेंज गुड मॉर्निंग वेल्कम बेक टो आवर चैनल वेल्कम बेक टो माई न्यू व्लोग सो आज 24 नहीं 24 तो में और अभी क्या चल रहा है काम वह आपको बता लेती हूं यहां बच्चों का दूद गरम हो रहा है और यह दूद आ गया जिनको मुझे गरम करना अभ लग 9 15 हो गया है मैंने व्लोग थोड़ा लेती स्टार्ट कर रहा है तो सब तीनों नहादो के बैटे हैं उनको दूद देना है लद्दू को दूद पिलाना है उसके बाद होड़े मेरे बिस्तव अगरा जो भी फैलेवे रात को सोईवे वह ठीक करूंगी जिए बहुत ते कि बाज्री काओं ये ना ब्राउन राइस बना लंगे तो रोटी का ऱाहिक नहीं रहेगी तो फिर्वे दो बनाने पड़े रोटी बना लगे तो भी दो बनाने पड़ी है तो क्या कर दोभा दोनों जरisionsendफे लोला आपका बच्चा सो रहा है तो इसको आप सुलाने के लिए अंदर आ गए यापका बच्चा क्या नाम है आपके बच्चे का विहार आठोड तो इसकी मम्मा क्या नाम है फिर इसकी मम्मा क्या नाम है विनिता बाटी अच्छा विनिता बाटी इसकी मम्मा है और यह विहार आठ तोड़ो फिर आपका जानाम है यूएधे नाम है कि अंगा कि यूटी वाव ने अच्छा नाम रखा क्यूटी डॉल अच्छा एक बात बता हो अच्छा मुझे बात बता हो मैंने आप दोनों के पास बालकनी में किसको बठाया था किसको बठाया था बालकनी में लट्डू भीया है ना तो लट्डू भीया तो भार अकेले बैटे और आप दोनों अंदर बाई को तो लेकर आते हैं बाई तो अकेले बैठे हैं बार है मैंने ना अभी इन दोनों को बैठा ने डिर जाएंगे मैं अपने अपने आप ले आउंगे अपना बेबी no ध्यान से लेंकि अपर ध्यान से उठाना क्यों रुफ बेरी गोड वेरी गूड राइस्ट्रिण थेताना यहीं पथा लो बेड़ पर एक यॉटी के नामे बिटू । क्योटी क्योट्य क्योट है और आपका यानाम है प्रखु कश्राइब दो सब को टैब अधिए अ लान अधिए आधिए पापा बनी इसलिए और आप ममा विनिता बाटी से और दो च अधरी घ्री जिसकर दो है अजी आपके डॉल लॉट्य को आपने पापा के नंबर याद कर लिये आपने याद कर लिये आपको आप लोग भी अपने पापा के नंबर याद कर लो कोई इस टेंज़र आएगगा तो पुलिस फिर आपके हेल्प करेगी तो पापा के फोन नंबर पूछेगी आप फोन नंबर मता दो पापा के तभी आप अपने घर आपाओगे अपनी ममा के पास जैसे वीरू ने अपने पापा के नंबर याद करें वैसे सब लोग अपने पापा के नंबर याद कर लो हमा तो फ्रेंड़ के बनाने वाली हूं टमाटर की चत्नी जो मेरी मम्मी बनाती थी मेरी मम्मी की रेसिपी है मतलब में बच्पन से बहुत जादा पसंद आए इससे कंटिनी तीन चाह दिन तक दोनों टाइम खाना खा सकते हो लंच भी डेनर भी मेरे ममी इसको बनाती थी सिल बट्टे पर प्थर पर पीसके तरब सिल बट्टा तो है नहीं तो मिक्सी में बनाएंगे कैसे बनाएंगे व इसमें डाल दियो करांण को वभी तोड़ा से जीरा लेंगे आंदाजे से एक दम और तैन असमान इसमें डाल लेंगे तेन तम आड़नेंग मैंने न है और यह लाल मिच पावडर और अं्दाजे से जो भी आपको खाना है है जितना भी आप नमक खाते है अतनाद आंख है और बस इसको पीज देना है आपके चकनी बनके रेडी हो जाएगी और इसको आप ऐसी खाऊना तो बहुत अच्छी लगती है एकदम ना कोई ओयल ना कोई गी इतनी प्यारी मतलब अच्छी लगती है और कई लोग इसको ना वेल में जीरा डाल की वापी छोग के भी खाते हैं तो पर अपन कोई डाल की क्यों ही खाना है जब यह वैसे इतनी टेस्ट यह तो बीन पाल तो ओल जो खाना है मैंने बनाया यह अच्छा है ना आइस क्रीब जी आप कितने अच्छे से हैंकी लगा के खा रहे हो किसे बताया आपको ऐसे कहां देखा आपने ऐसे क्या ऐसे हैंकी लगा के खाने से आप ड़टी नी हो गए अच्छा आइन नी रहा है ना खालो चलो ठीक आप खालो फ्रेंड्स अभी का सीन यह है टाइम हो गया है 6.30 और मैं जा रही हूं डॉक्टर के डॉक्टर के मिसले जारी हूं कि में बहुत ज्यादा है एरफॉल हो रहा है कुछ ऐसे मुझे कुछ फील भी होता है तो में को अच्छा लगा कि मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए पहले मैं ने यहीं पे सोसाइटी में दिखाया था जनल फिजिशन को तो उसने रिक्मेंट किया कि स्किन के डॉक्टर को दिखाओ तो मैं डॉक्टर के जा रही हूं चीया विरुगारब के पास में और गाड़ी मै मैं ड्चला सकती चक्रेक्श पे बैशान सामने भी पास कीषटी मुझे वयष नहीं हो तो मैं बैरीय वकर निकलते हूं तो मैं घाटी को यहां पाउब तो चलो अब चलते हैं गाड़ी में अरे लगगे क्या अरे गेट तो कोई लगगे क्या जाओ रख्या जो यह बनाना